हेलो बच्चों, तो आई I T JEE में जो पेपर रिलीज़ हुआ है आज, उस पर Paper-1 का क्वेश्चन नंबर फोर्थ मैं डिस्कस करने वाला हूँ। जैसा कि बच्चों आपको पता है, इस बार पेपर में आ, ऐसा हुआ है कि क्वेश्चन चाहे ऑर्गेनिक का है चाहे इनऑर्गेनिक का है, उसको कंसेप्ट को रिलेट किया गया थोड़ा मोल कॉन्सेप्ट से। वो पूछना चाह रहे हैं रिएक्शन, लेकिन उसको उसके मास से या उसके मोल से रिलेट कर दिया है। ऐसा ही क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए बच्चों क्या हो रहा है इसके अंदर। क्वेश्चन दिया है कि the treatment of an aqueous solution of 3.74 gram of copper nitrate, मैं उसको एक्सिस के आई से ट्रीट कर रहा हूं and a brown solution along with formation of precipitate. हमें पता है कि इट इज प्रेसिपिटेट और ये ब्राउन सोल्यूशन मिल रहा है आई थ्री माइनस का, ठीक है। Passing H two S through the brown solution gives another precipitate X, the amount of X in gram is. तो ये क्या पूछना चाह रहा है कि जब हम कॉपर कॉपर नाइट्रेट की आई माइनस से रिएक्शन कराते हैं एक्सिस के आई से, तो होता क्या है कि पहले सी यू टू आई टू का पीपीटी आता है और आई थ्री माइनस बनता है, जो ब्राउन सोल्यूशन होता है, सबको पता है बात। तो, तो ये जो ब्राउन सोल्यूशन है इसके अंदर हम एच टू एस पास कर रहे हैं, उससे क्या हो रहा है, सल्फर की पीपीटी आ रहा है या टर्बिडिटी मान लो आप, और साथ में आई माइनस आ रहा है। तो हम कैलकुलेट करते हैं, पहले फर्स्ट रिएक्शन को यूज करते हैं, moles of copper nitrate equals to moles of I three minus into two. Simple सी बात दिख रही है हमारे को। इस ऐसा इक्वेशन सॉल्व करने से हमारा बैठ रहा है moles of I three minus आएंगे पॉइंट जीरो वन। इससे हमने क्या निकाल लिया, आई थ्री माइनस के मोल्स निकाल लिए। अब मैं दूसरी इक्वेशन यूज करके moles of I three minus equals to moles of sulphur निकाल लूंगा। अब पॉइंट जीरो वन थे हमारे पास, इस तरह से अमाउंट निकालेंगे तो अमाउंट निकालेंगे तो आएगा पॉइंट थ्री टू ग्राम। तो इसका डेसिमल सेकंड प्लेस के अकॉर्डिंग आंसर zero point three two gram आना चाहिए आंसर में। बच्चों जैसा चौथा क्वेश्चन था ठीक वैसा ही पांचवा क्वेश्चन भी है। यहां पर भी देखो ऐसा ही हो रहा है कि क्वेश्चन पूछा इनऑर्गेनिक क्या है, लेकिन उसको फिर ग्राम कैलकुलेशन से रिलेट कर दिया गया है। इसमें क्या कहा है, dissolving one to four gram of white phosphorus in boiling NaOH solution in an inert atmosphere gives a gas Q. The amount of copper sulphate in gram required to complete consume the gas X. हम सबको पता है, हम पढ़ते हैं कॉमन रिएक्शन है कि व्हाइट फास्फोरस NaOH में डिस्प्रोपोर्शनेट होता है इनर्ट एटमॉस्फेयर में और बनाता है फॉस्फीन गैस। और दूसरा कि फॉस्फीन का एब्जॉर्बर होता है कॉपर सल्फेट, क्योंकि कॉपर सल्फेट में फॉस्फीन पास करने पर सी यू थ्री पी टू का प्रेसिपिटेट बन जाता है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, हमें कॉपर सल्फेट कितने ग्राम चाहिए, हमें इसका ग्राम दिया गया है 1.74 ग्राम है। तो फर्स्ट इक्वेशन की मदद से मैंने क्या निकाल लिया, moles of P four equal to moles of P, P S three. तो मोल्स ऑफ पी एस थ्री कितना है, पॉइंट जीरो वन। अब दूसरी इक्वेशन की हेल्प से मैंने क्या लिया, moles of P S three into three equal to moles of copper sulphate into, बहुत सिंपल कैलकुलेशन जो आपने मोल में की होती है, इससे इसका कॉपर सल्फेट का मास आ जाएगा। इसका मॉलिक्यूलर वेट 159 है, सॉल्व करेंगे तो 2.385 आ रहा है। अगर हम ट्रंकेशन करें इसका, जैसा कि इंस्ट्रक्शन में दिया है, ट्रंकेशन के अकॉर्डिंग तो आंसर आएगा 2.38, बट राउंड ऑफ कर दें तो 2.39 भी आंसर देना चाहिए। मुझे लगता है इस रेंज में आंसर देना चाहिए जेई को। ठीक है बच्चों।
बच्चों हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 9 में डायटोमिक मॉलिक्यूल में लिखा है, for diatomic molecule the correct statement about the molecular orbital form by the overlapping of two p z orbitals. देखिए कुछ डिफाइन नहीं किया उसने, सिग्मा बना रहा है कि पाई बना रहा है, बस टू पी जेड से कुछ इंटरेक्शन करवा रहा है। दोनों पॉसिबिलिटीज को हमें लेके चलना होगा, हेड ऑन इंटरेक्शन भी और साइड वाइज इंटरेक्शन भी। एमओटी में हम पढ़ते हैं कि जब ऑर्बिटल का इंटरेक्शन होता है तो बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूल बनते हैं। अगर पीजेड का पीजेड से मैं हेड ऑन इंटरेक्शन मानूं तो बनेगा सिग्मा और सिग्मा स्टार, अगर मैं लेटरल इंटरेक्शन मानूं तो बनेगा पाई और पाई स्टार। ये तो आपको सभी को पता है और इनके डायग्राम भी एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। हम लोग बच्चों को अच्छे से बोलते हैं इनके याद करिए, नोडल, इनके डायग्राम याद करिए, नोडल प्लेन से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। हालांकि इस तरह का क्वेश्चन आईआईटी में पहली बार पूछा गया है। अप्रिशिएट करता हूं, बहुत बढ़िया फ्रेमिंग की क्वेश्चन की है। <clears throat> ए क्या कह रहा है, sigma orbital has total of two nodal planes. देखो ये रहा सिग्मा ऑर्बिटल्स, इसमें दो नोडल प्लेन है। देखो आप, ये रहा पहला नोडल प्लेन, दूसरा नोडल प्लेन मैंने डॉटेड लाइन से दिखाए हैं। ये सिग्मा का शेप है, आपको शेप याद होगा इसके बारे में तो हम इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। तो इसके अंदर पहला तो मेरे ख्याल में सही होना चाहिए, इसका ये आंसर होना चाहिए। अगला क्या है, सिग्मा स्टार। ये sigma star has one node in XZ plane containing molecular axis. ये रही मॉलिक्यूलर एक्सिस, ये जेड एक्सिस तो क्वेश्चन में डिफाइन किया हुआ ही है कि इसको पीजेड मानना है हमारे को, तो पीजेड मानेंगे तो ये जेड एक्सिस हो गई। इसका मतलब क्या हुआ, एक्स जेड क्या होगी, अपन इस तरह का प्लेन मान सकते हैं, मॉलिक्यूलर एक्सिस भी है। इस तरह से, इस तरह से मैं प्लेन इमेजिन करना होगा। देखें बच्चे आप, ये वाला, ये वाले प्लेन में, अब आप ही बताइए क्या इसमें नोडल प्लेन है क्या। क्वेश्चन कह रहा है कि sigma star has one nodal plane. अरे भाई मैं तो कह रहा हूं कि no nodal plane in XZ plane containing the molecular axis, नहीं है इसके अंदर। मेरे ख्याल में आंसर में नहीं होना चाहिए। आंसर में ए में तो आ रहे थे दो स्टेटमेंट सही बैठ रहा है, बी स्टेटमेंट तो रॉन्ग बैठ रहा है बच्चों। सी में आता हूं, pi orbital has one node in the plane, pi orbital has one one node in the plane which is perpendicular to the molecular axis and goes to the center of molecule. अरे भाई इसमें तो नोडल प्लेन दिख रहा है हमारे को, perpendicular to the molecular axis की परपेंडिकुलर ये वाला और सेंटर से जाना चाहिए। नहीं यहां तो नोडल प्लेन नहीं है, देखो यहां तो यहां तो लोब्स दिख रहे हैं हमारे को, तो यहां नोडल प्लेन नहीं है। मैंने इसलिए लिखा है पर no node in the plane which is perpendicular to the molecular axis. मतलब मैं डिफाइन करूं तो ये वाली एक्सिस आ रही बच्चों, इसमें हम दिख रहे हैं साफ साफ नोडल प्लेन नहीं हो सकता, तो ये भी आंसर में नहीं होना चाहिए। पाई का शेप है। अब आता हूं अगले ऑप्शन पर, pi star orbital has one node in X Y plane containing the molecular axis. देखो ये पीजेड है, हमें पहले से ही पता है। अगर ये पीजेड है, अगर ये पीजेड है तो ये प्लेन अपन मान सकते हैं इसको, ये वाला प्लेन कौन सा वाला प्लेन, एक्स वाई प्लेन मान सकते हैं। हाँ बिल्कुल सही है। इस वाले में क्या आ रहा है, pi orbital has one node, बिल्कुल आ रहा है in X Y plane containing containing the molecular axis, बिल्कुल आ रहा है इसके अंदर one nodal plane X Y plane containing the molecular axis. Answer मेरे हिसाब से इसका ए और डी होना चाहिए, ए डी आंसर करेक्ट लग रहा है मुझे तो।
बच्चों अब क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं हम। इसने पूछा है कि the electrochemical extraction of aluminium from bauxite ore involve. Bauxite से एल्यूमिनियम के एक्सट्रैक्शन के बारे में पूछा है इसने, और पहला स्टेटमेंट दिया the reaction of Al2O3 with coke at temperature about 25 degree, 2500 degree Celsius. अरे भाई क्वेश्चन में ऊपर ही लिख दिया the electrochemical extraction of aluminium, तो ये वाली रिएक्शन के बारे में कुछ बनता ही नहीं। कार्बन रिडक्शन के बारे में हम करना है, हम तो इलेक्ट्रोलाइटिक एक्सट्रैक्शन करना है, तो ये तो होता ही नहीं इसके अंदर। Bombay, the neutralization of aluminium aluminate solution by passing CO2 gas to precipitate hydrate alumina. अच्छा अच्छा ठीक है। अब सभी को पता होगा जब हम बॉक्साइट की लीचिंग करते हैं तो बॉक्साइट की लीचिंग के दौरान हम NaOH use करते हैं। NaOH use करने पर एक्सिस NaOH KOH use करने पर ये कॉम्प्लेक्स बनता है, इसको हम बोलते हैं NaAlOH whole four minus. जैसा कि क्वेश्चन के लाइन में क्या एल्यूमिनेट आयन बोल देते हैं हम। अगर हमें रिएक्शन को पीछे लाना होता है तो हमें इसको हटाना होता है, इसको हटाना होता है, उसके बहुत सारे पॉसिबल तरीके हैं and one of them given is passing of CO2, क्योंकि CO2 is acidic oxide, उसको जब पास करते हैं तो OH को न्यूट्रलाइज करेगा और रिएक्शन को पीछे लाएगा, जिससे हमें AlOH whole thrice का पीपीटी आएगा और इसी को ही हाइड्रेटेड एल्यूमिना की टर्म्स में कह सकते हैं। That means B option तो टेक्निकली मुझे सही लग रहा है। आते हैं C, the dissolution of Al2O3 in hot and aqueous NaOH। Yes, अभी मैंने ऑप्शन 2 के कंसर्न में बताया आपको कि जब रेड बॉक्साइट होता है, आपको पता है रेड बॉक्साइट में Fe2O3 की इंप्योरिटी होती है और बॉक्साइट तो ये होता ही है। हम NaOH जब यूज करते हैं तो पर्पस क्या हमारा NaOH को यूज करने का, ताकि Al2O3 को वो लीचिंग करके उसको सेपरेट आउट करे, डिसॉल्व कर ले एल्यूमिनेट्स की फॉर्म में, NaAlOH whole four की फॉर्म में, जिससे हम बाद में हाइड्रेटेड एल्यूमिना को वापस रिकवर कर लेते हैं। तो ये आंसर भी बी और सी कनेक्टेड ऑप्शन है, सी भी करेक्ट लग रहा है मुझे। दिल्ली में आता हूं, the electrolysis of Al2O3 mixture with cryolite and fluorspar, दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं हम, to gives aluminium and CO2। ये हम जानते हैं molten mixture of Al2O3, cryolite, fluorspar, हम कुछ भी ले सकते हैं इन दोनों में से, या दोनों भी ले सकते हैं। जब इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं तो माइनस टर्मिनल पे एल्यूमिनियम मिलता है, प्लस टर्मिनल पे O2 मिलती है, लेकिन हम जानते हैं प्लस टर्मिनल कार्बन के ही इलेक्ट्रोड होते हैं, तो वो कार्बन से कंबाइन करके CO या CO2 बन जाती है। That means में CO2 लिखी है, बट आंसर तो सही लग रहा है मुझे, BCD option सही बैठ रहा है, तो BCD is the answer. बच्चों देखो अगला क्वेश्चन जो है वो भी फिर रिएक्शन बेस्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन की फ्रेमिंग बहुत बढ़िया से की आईआईटी ने इस बार। आ, इसने पूछा है कि the treatment of galena with nitric acid produce gas that is. भाई गैलेना से जब रिएक्शन होती है पीबीएस की, नाइट्रिक एसिड से हम रिएक्शन करते हैं, बहुत कॉमन रिएक्शन है, सॉल्ट एनालिसिस में भी रिएक्शन काम आती है। क्या बनता है, three PbNO three whole twice plus three sulphur plus two NO plus four H two O, ये रिएक्शन होती है। अब पूछा क्या है, produce a gas that is NO, NO gas के बारे में पूछा, मतलब एनओ गैस के बारे में पूछ रहा है क्वेश्चन। हाँ ठीक है, एनओ गैस पैरामैग्नेटिक है, आप सबको पता है NO is a paramagnetic gas, odd electron molecule है और इसका एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पाई स्टार ऑर्बिटल में होता है। दैट मींस ए तो करेक्ट बैठ रहा है। बेंट इन ज्योमेट्री नहीं, एनओ तो डायटोमिक मॉलिक्यूल है, बेंट कैसे हो सकता है? बेंट होने के लिए कम से कम ट्रायटोमिक मॉलिक्यूल तो हो भाई, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। हाँ सी में आता हूं, एन एसिडिक ऑक्साइड नहीं, एनओ न्यूट्रल ऑक्साइड में काउंट होता है बच्चों, तो ये न्यूट्रल ऑक्साइड है, ये एसिडिक नहीं है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया, बी भी गलत है, सी भी गलत है। दिल्ली में आइए अब आप, colourless, yes NO is a colourless gas, NO एक कलरलेस गैस है जो एयर के कॉन्टेक्ट में आके बाद में ब्राउन होती है NO2 बनने की वजह से, बट इनिशियली तो कलरलेस ही होती है ना ये। तो आंसर क्या हो बच्चों, मेरे हिसाब से इसका आंसर एडी बैठ रहा है, most appropriate answer is AD. Thank you.